आज हम एक बहुत ही स्वादिष्ट सा मिठाई बना के तैयार करेंगे, छेने की मिठाई। छेना से बना हुआ मिठाई बहुत ही अच्छा लगता है खाने के लिए। बनाने के लिए हम ज़रूर थोड़ा सा ट्रिकी रहता है, लेकिन अगर प्रॉपर प्रोसेस में हम बनाएं तो बन के तैयार हो जाता है। ras madhuri का जो मेकिंग प्रोसेस रहता है रसमलाई जैसा ही रहता है, लेकिन थोड़ा सा अलग रहता है ज़रूर। एक को तोड़ के मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट बना है, अंदर पूरा जूसी है और अंदर से ड्राई फ्रूट्स भी दिख रहा है। मिठाई अगर सॉफ्ट बनता है तो अंदर तक ना इसका रस जाता है और जूसी बन के तैयार होता है। आपने खुद देखा कितना बढ़िया ये बना हुआ है। और ये जो आप देख रहे हैं ras madhuri, इसको टोटल दो लीटर दूध में मैंने बना के तैयार किया है। त्योहार के सीजन में इसको आप ज़रूर ट्राई करें। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक लीटर दूध को गर्म होने के लिए रखा है। दूध को हम उबालेंगे। ये वाला दूध से हम छेना बना के तैयार करेंगे। जो छेना हम बनाएंगे ना, वो गाय का दूध अगर हो तो अच्छा है, क्योंकि गाय का दूध से ही रसगुल्ला थोड़ा सॉफ्ट बनता है। इसलिए ट्राई कीजिएगा बिना पैकेट वाला डायरेक्ट गाय का दूध डेयरी से लाके इसको बनाने के लिए। दूध अभी उबलना शुरू हो रहा है, दूध के ऊपर झाग आने लगा है। दूध को ज़्यादा नहीं उबालना है। जब भी आप मिठाई के लिए पनीर या छेना बनाते हो ना, तभी एक बात की ध्यान रखें, दूध उबलना जब शुरू होगा फ्लेम को बंद कर देना है। अभी हम थोड़ा सा मिला देंगे। आप देख सकते हो पतीले के ऊपर तक दूध आ चुका है, तो फ्लेम को भी बंद कर देंगे और थोड़ा सा दूध को मिला देंगे। फ्लेम को बंद ही रखना है। इसका टेम्परेचर थोड़ा सा कम करेंगे, जैसे कि दो तीन मिनट के लिए दूध को छोड़ देंगे। फिर इसमें विनेगर या नींबू का रस डाल के छेना बना के तैयार करेंगे। अभी ये जो दूध है थोड़ा सा इसका टेम्परेचर कम हो चुका है, क्योंकि तीन मिनट मैंने इसको छोड़ दिया था। इससे हम छेना बना सकते हैं। एक कटोरी में दो चम्मच विनेगर के साथ चार पाँच चम्मच पानी मिला के मैंने रखा था। थोड़ा थोड़ा करके उसको दूध में डालेंगे और लगातार चलाएंगे दूध को, जब तक छेना और पानी अलग ना हो जाए। एक बात की ध्यान रखिए, नींबू का रस हो या विनेगर जो भी आप डालते हो ना, उसमें इक्वल क्वांटिटी में नहीं तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में पानी मिला के फिर उसको दूध में डाल के छेना करना है आपको, तभी जाके वो जो छेना है ना सॉफ्ट होके तैयार होगा। छेना सॉफ्ट हुआ तो आपका मिठाई भी सॉफ्ट बनेगा। पानी और छेना अलग-अलग हो चुका है, अभी आप देख सकते हो। छेना को एक छन्नी में छान के ले लेंगे। उसके ऊपर और थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल के उसको अच्छे से पानी उसमें से निकाल के फिर हम उसको रसगुल्ला बनाने के लिए ले लेंगे। चाशनी बनाने के लिए एक कप शक्कर ले लेंगे। एक लीटर दूध के लिए मैं यहाँ एक कप शक्कर ले रही हूँ।
इंग्रेडिएंट्स आप उसी हिसाब से ज़्यादा कम करिएगा। इसमें अभी डेढ़ कप पानी हम डालेंगे। नॉर्मल रसगुल्ला में ना हम दो कप या ढाई कप डालते हैं। ये जो ras madhuri है थोड़ा इसका चाशनी को गाढ़ा करेंगे, जैसे कि ये टूटे नहीं, अच्छे से बन के तैयार हो, इसलिए चाशनी को गाढ़ा करना थोड़ा सा ज़रूरी है। यह मैंने डेढ़ कप दे दिया है पानी। फ्लेम को ऑन कर दिया। इसमें कुटी हुई इलायची डालेंगे। चाहे तो आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। मैंने तीन इलायची को कूट के रखा था, छिलकों के साथ इसको डाल देंगे, कोई भी बात नहीं, क्योंकि रसगुल्ला इसमें हम बनाने वाले हैं। रसगुल्ला तो चाशनी से निकाल के ले लेंगे ना, तो छिलकों के साथ हम डाल सकते हैं। उल्टा छिलका डाले ना, जब चाशनी उबलेगा इसमें से एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। अभी हम चाशनी को उबलने देंगे। छेना से मैंने पानी निकाल दिए, उसको एक कपड़े में ले लिया था, मलमल के कपड़े में। अच्छे से इसमें से पानी निकालना ज़रूरी रहता है। अगर ज़्यादा पानी का अंश छेना में रह गया तो रसगुल्ला खुल जाएगा चाशनी में, क्योंकि ज़्यादा पतला हो गया छेना ना, जब हम उबालने के लिए चाशनी में डालेंगे छेने के गोले को, वहाँ खुल सकता है। इसलिए अच्छी तरीके से इसमें से पानी निकालना ज़रूरी है। हाथों में मसल के इसको चिकना करना है। पहले तो उसको खोल देंगे हाथ से, फिर इस तरीके से हथेली पे ना बार बार इसको ऐसे ही प्रेस करके चिकना करना है तीन से चार मिनट तक। नॉर्मल रसगुल्ला में मैदा या कॉर्नफ्लावर थोड़ा सा डालते हैं, इसमें हम कुछ भी नहीं डालेंगे, फिर भी अच्छे से बन के तैयार होता है। बस इस तरीके से इसको मसलते जाना है, जब तक कि एकदम चिकना होके बाइंडिंग कंसिस्टेंसी में नहीं आता है तब तक इसको इस तरीके से मलना है। तीन मिनट बाद छेना अभी अच्छे से बन के तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। अभी हम इसमें से गोला बना के तैयार करेंगे। छोटा साइज गोला भी आप बना सकते हो, लेकिन एक लीटर दूध में हम बना रहे तो बड़ा बड़ा हम ras madhuri बनाएंगे, उसके लिए छः गोला मैं बनाऊंगी। इसमें से ना एक छोटा सा गोला पहले से निकाल देंगे स्टफिंग बनाने के लिए, बाकी जो बच गया इसको छः भाग कर लेंगे। मैं तो इसमें छः भाग करने वाली हूँ, आप चाहे तो थोड़ा छोटा साइज आठ या दस भी बना सकते हो। छः भाग करने के बाद ना इसको राउंड शेप दे देंगे हाथ में। जिस तरीके से रसगुल्ला बनाते हैं बस उसी तरीके से ही बनाना है, लेकिन स्टफ वाला रसगुल्ला बनाना है, स्टफिंग दे के ड्राई फ्रूट्स का। छोटे टुकड़े में कटा हुआ थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे, जैसे कि बादाम मैंने ले लिया एक चम्मच, आधा चम्मच ले लेंगे पिस्ता। स्टफिंग के लिए इसको हम यूज़ करेंगे। अभी जो ड्राई फ्रूट्स हमने लाए हैं ना, उसमें जो हम रखे थे पहले से छेना को, उसको डालेंगे। छेना थोड़ा सा ज़्यादा है और थोड़ा सा इसमें से निकाल देंगे, बाकी को ड्राई फ्रूट्स के साथ मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिला देंगे, जैसे कि बाइंडिंग हो जाएगा दो चीज़ तो रसगुल्ले के अंदर हम अच्छे से स्टफिंग दे सकते हैं। अगर खाली ड्राई फ्रूट्स हम देते हैं ना, ड्राई फ्रूट्स गिर जाता है, अच्छे से स्टफ होके नहीं रहता है। उसके लिए छेना मिलाना ज़रूरी है ड्राई फ्रूट्स में। स्टफिंग अभी इस तरीके से बन गया है। तो छः रसगुल्ला हम बनाने वाले हैं। छः के लिए हम इसको छः भाग कर लेंगे।
छोटा छोटा करेंगे। छः भाग करने के बाद हाथ में राउंड शेप देके स्टफिंग को रख लेंगे इस तरीके से। अभी हम मेन जो रसगुल्ला बनाएंगे, एक गुला ले लेंगे और इसको दोनों हाथ में राउंड शेप देंगे, जैसे कि ऊपर कोई क्रैक ना रहे। बीच में एक होल करके उसमें स्टफिंग को भरेंगे, चारों तरफ से बंद कर देंगे, बस इस तरीके से। फिर से दोनों हाथ में राउंड शेप दे देंगे, जैसे कि रसगुल्ला का जो छेना का गोला है ना, उसके ऊपर कोई क्रैक ना रहे। और जो पांच गोला हमने रखे हैं नीचे, सबको सेम प्रोसेस में आराम से बना के तैयार करेंगे ताकि अच्छे से सब बन जाए। अभी आप देख सकते हो छः गोला हमारा तैयार हो चुका है। इसको हम बनाने के लिए रसगुल्ला ले लेंगे। जो चाशनी हमने गर्म किए थे ना, वो अभी उबलने लगा है अच्छे से। इसी टाइम इसमें छेने की गोला को डालना है। एक एक करके छेने की गोले को डालेंगे। और अगर आप थोड़ा सा बड़ा वाला जगह में इसको बनाते हो तो अच्छा है, क्योंकि रसगुल्ला का साइज अच्छे से आता है। छोटा कढ़ाई में अगर ज़्यादा छेने की गोला ले लिए ना, वो अच्छे से फूल के तैयार नहीं होगा, आपस में चिपक जाएगा और टूट जाएगा। इसलिए सिर्फ छः मैंने बनाई है। अभी हम इसको कवर कर देंगे। हाई फ्लेम में 10 मिनट तक उबलने देंगे, फिर चेक करेंगे। 10 मिनट हो चुका है तो अभी हम कवर को निकाल के चेक करेंगे। आप देख सकते हो रसगुल्ला का साइज डबल से भी ऊपर हो चुका है। जो छेना की गोला हमने डाले थे ना, उसका ढाई गुना बड़ा हो चुका है ये जो रसगुल्ला। इसमें अभी हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, करीबन एक चौथाई कप डालेंगे। और जो पानी डालेंगे वो गुनगुना या गर्म वाला पानी डालें, ठंडा पानी मत डालें, नहीं तो फटाफट चाशनी का टेम्परेचर कम हो जाता है। अगर गर्म पानी डाले ना तो फिर चाशनी उबलना शुरू हो जाता है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। एक एक करके रसगुल्ला का साइड को चेंज कर लेंगे। जैसे नॉर्मली हलवाई ना इसमें रीठा का जो पानी आता है उसको यूज करते हैं। रीठा में झाग होता है, इसलिए कवर करने की इसको ज़रूरत नहीं होता है। ऊपर तक झाग आके अच्छे से रसगुल्ला उबलता है। हम तो कढ़ाई में कवर करके बना रहे हैं ना, तो इसका साइड को चेंज करके कवर करके प्रॉपरली बनाएंगे। और हमारा क्वांटिटी भी कम है, कढ़ाई भी छोटा है और चाशनी भी कम है, इसलिए अच्छे से करना ज़रूरी है। सारे चीज़ पर ध्यान देना ज़रूरी होता है। फिर से कढ़ाई को कवर कर देंगे और 10 मिनट ना इसको मीडियम फ्लेम में कुक होने देंगे। 10 मिनट हो चुका है और एक बार हम चेक कर लेंगे। रसगुल्ला जो है अच्छे से कुक हो चुका है, क्योंकि चाशनी के जो नीचे है ना वहाँ तक जा चुका है। आप देख सकते हो 80% रसगुल्ला का चाशनी के अंदर है, बाकी 20% चाशनी के ऊपर है। इसका मतलब रसगुल्ला अच्छे से कुक हो चुका है। और इसको ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो च्यूई कंसिस्टेंसी में रसगुल्ला आ जाएगा। फ्लेम को मैंने बंद कर दी है। ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे।
ताकि चाशनी का टेम्परेचर अगर कम हो जाता है रसगुल्ला और कुक नहीं होगा ज़्यादा, नहीं तो गर्म चाशनी में ना अंदर वो कुक होता रहेगा। दो घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। यह मैंने और एक लीटर दूध गरम किया है। ये जो दूध में से ना गाढ़ा दूध बना के तैयार करेंगे ras madhuri का रस के लिए, उसके लिए इसको उबालेंगे हम। दूध में अभी उबल आ चुका है। इसमें आप ज़्यादा मेहनत ना करें, फ्लेम को हाई ना करें, मेन चीज़ वही है। अगर हम गाढ़ा दूध बनाते हैं ना, स्लो फ्लेम में बनाना है ताकि नीचे लग के ना जले दूध। उसके लिए पहले तो आपको जो फ्लेम को स्लो करना है और बीच-बीच में इसी तरीके से चलाते हुए इसको मिलाना है। मुझे लग रहा है तीस या चालीस मिनट के बाद ही ये गाढ़ा हो जाएगा। जब आधा ये उबल के कम हो जाए तभी दो चम्मच इसमें शक्कर डालेंगे। ज़्यादा शक्कर नहीं डालना है, दो चम्मच काफ़ी है। अभी आप देख सकते हो चालीस मिनट के आसपास हो चुका है और दूध भी गाढ़ा हो चुका है, इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। इसी टाइम इसमें इलायची पाउडर और ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने वही कटे हुई पिस्ता और बादाम ली है, उसको डाल देंगे। सारे चीज़ को मिला देंगे और जब ये रस है ना रूम टेम्परेचर में आ जाएगा, फिर इसको ras madhuri में डाल के हम बनाएंगे। दो घंटे के बाद रसगुल्ला एकदम से ठंडा हो चुका है। एक को चेक करके देखते हैं, आप देख सकते हो अंदर एकदम जूसी है, बहुत ही बढ़िया से चाशनी गया है। तो हाथों में प्रेस करके ना इसका आधा हम चाशनी को निकाल देंगे, क्योंकि ras madhuri का जो रस है इसका अंदर जाना चाहिए। उसके लिए चाशनी को अंदर से हल्के से प्रेस करके निकालना है और पांचों को इस प्रोसेस में निकाल के एक प्लेट में ले लेंगे। इधर हमारा जो गाढ़ा दूध वो भी ठंडा हो चुका है, बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आया है और टेस्टी भी दिख रहा है। एक प्लेट में पहले हम रसगुल्ले को अरेंज कर लेंगे। एक लीटर दूध में रसगुल्ला और एक लीटर दूध में मैंने बनाई ये गाढ़ा दूध। आप भी इस तरीके से जितना गाढ़ा दूध के लिए यूज करेंगे दूध ना, उतना हमें से आप रसगुल्ला बनाना प्रॉपरली होगा। ऊपर थोड़ा सा पिस्ता और चांदी का वर्क लगा के इसको सजा देंगे। आप देख सकते हो एकदम रेडीमेड वाला दिख रहा है ना हमारा घर का भी ras madhuri. तो कोई भी त्योहार में ये वाला रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छे से बनता है। प्रॉपर टाइम दे के इसको बनाए ताकि अच्छे से बन के तैयार हो, क्योंकि इसमें जल्दबाजी नहीं चलता है छेना बनाने से लेकर गाढ़ा दूध बनाने तक। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे ट्रेडिशनल रेसिपी के लिए मेरे पेज को फॉलो करें और लाइक करें। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको जरूर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें।